अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome back to my channel, welcome back to another video. क्या हाल है जी आप सबके? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। चलिए जी वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आज की वीडियो में मैं अपनी बेटी के रूम का makeover करूँगी। उसको थोड़ा सा सेट करूँगी क्योंकि थोड़ा सा प्लेन था तो मैंने सोचा थोड़ा सा डेकोरेट कर देती हूँ। और वो ख़ुद भी कह रही थी काफ़ी दिनों से कि उसको थोड़ा सा डेकोरेट करना था। तो ये है जी यहाँ पे बेड है मेरी बेटी का और यहाँ पे ये डेस्क हमने अभी रखी है जो कि पहले हस्बैंड की थी लेकिन अब उन्होंने अपनी चेंज कर दी है। तो ये हमने अक्सा के रूम में रख दी है। तो अभी ये यहाँ पे प्लेन सी लग रही थी तो मैंने सोचा इसको थोड़ा सा makeover करते हैं, थोड़ा सा डेकोरेट करते हैं तो अच्छा लगेगा। अच्छा यहाँ पे मुझे जो है वो इस तरह से वाइन्स लगानी है। तो ये इंस्पिरेशन मैंने ली थी Pinterest से, तो यहाँ पे मैंने आपको कुछ पिक्चर्स भी दिखा दी हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे ये आपको दिखा देती हूँ, ये हैं फेक वाइन्स जो कि रूम्स वगैरह में लगी हुई बहुत प्यारी लगती हैं और मेरी बेटी को ख़ुद भी शौक़ था, तो वो काफ़ी दिनों से कह रही थी कि मुझे इस तरह से लगानी है। तो ये मैंने मंगवाई थी टीमू से और काफ़ी अच्छी आई थी। मैंने मंगवाई थी, ये ट्वेल्व थी इसमें और पैक भी अच्छी हुई हुई थी और क्वालिटी भी अच्छी थी। और मतलब वहाँ से जो है वो होम डेकोरेशन की चीज़ें काफ़ी अच्छी मिल जाती हैं और मैं ज़्यादातर वहीं से मंगवाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने अलग कर लिया इनको और मैंने लगा भी दी थी टेप से। तो ये देखिए जी मैंने लगा ली थी और मैंने तकरीबन सात यहाँ पे लगाई थी और मुझे इतनी जो है ना वो अच्छी लग रही थी। मतलब मैंने कहा कि ज़्यादा इसको ओवर नहीं करूँगी, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं लगाऊँगी, बस इतनी लगाऊँगी जो अच्छी लगे। और बस यहाँ पे अभी मैंने सोचा कि टेबल को अच्छे से साफ़ कर लेती हूँ क्योंकि मैंने इसको अच्छे से खाली कर लिया था, तो मैंने सोचा इसको अच्छे से एक दफ़ा डीप क्लीन कर देती हूँ और फिर इसको जो है वो सेट करते हैं अच्छे से। अच्छा तो इसको डेकोरेट करने के लिए भी मैंने यहाँ पे Pinterest से इंस्पिरेशन ली थी कुछ इस तरह से और ये ग्रिड बोर्ड भी मैंने टीमू से मंगवाया था। तो मैंने सोचा कि ये लगाऊंगी टेबल के ऊपर, बहुत प्यारा लगता है, इसको आप बहुत अच्छे से डेकोरेट कर सकते हैं। मतलब इसके साथ ना टेबल की लुक ही चेंज हो जाती है, बहुत प्यारी लगती है टेबल। तो इसके साथ मैंने ये हुक्स भी मंगवाए थे और ये जो छोटा एक शेल्फ़ मैंने लगाई ये ऑलरेडी मेरे पास था और बाकी कुछ और हुक्स भी मंगवाए थे और कुछ इस तरह के कार्ड्स मंगवाए थे। अच्छा इसमें कुछ भी आप हैंग कर सकते हैं, हेडफोन वगैरह भी हैंग कर सकते हैं। अच्छा मैंने ये वाले कुछ कार्ड्स भी मंगवाए थे, ये भी मैंने टीमू से मंगवाए थे और बहुत ही रीज़नेबल प्राइस में मिले थे। और इनमें जो है ना वो कुछ में बहुत प्यारी प्यारी कोट्स भी लिखी हुई हैं, तो तो बहुत अच्छी लुक आती है इनके साथ, बहुत ही Aesthetic सी लुक आती है। तो फिर मैंने भी मंगवाए थे कुछ इस तरह से फ्लावर्स वगैरह के थे और बहुत अच्छी अच्छी कोट्स भी लिखी हुई थी। तो बस यहाँ पे मैंने कुछ सेलेक्ट कर लिए थे, वो मैं यहाँ पे लगाऊंगी और कुछ जो है वो मैंने इसके साथ वॉल पे लगा लिए थे। अच्छा इनके साथ स्टिकर्स भी थे तो उसी के साथ वॉल पे आप लगा सकते हैं। आप चाहें वॉल पे भी लगा लें और इस ग्रिड बोर्ड पे भी लगा सकते हैं। ग्रिड बोर्ड पे मैंने जो है वो क्लिप्स के साथ लगाए थे जो कि काफ़ी अच्छे लग रहे थे। तीन चार मैंने यहाँ पे लगाए थे और कुछ मैंने वॉल पे लगा लिए। तो ये देखें जी हमारी टेबल हो गई है रेडी।
और यहाँ पे एक मैंने जो है ना वो वाइन भी लगा दी थी और साथ ही फेरी लाइट्स भी लगा दी, तो इसके साथ इसका लुक ही चेंज हो गया, बहुत ही प्यारा लुक आ रहा था। और जो मैंने एक छोटा शेल्फ़ लगाया इसमें, तो इसमें मैंने एक फ़ेक प्लांट रख दिया और एक ये पेंसिल पेन होल्डर जो है वो रखूँगी। ये भी अक्सा ने खुद ही बनाया था अपनी क्लास में। उनकी जो है ना वो बहुत आर्ट वर्क जो है वो चलता रहता है, तो हर वीक कुछ ना कुछ बनाते हैं। तो ये बनाया था उसने, तो फिर मैंने सोचा यही रख देती हूँ, उसके अपना हाथ का बना हुआ जो है वो प्यारा लगेगा। तो ये रही जी इसकी फ़ाइनल लुक, बहुत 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 प्यारी लग रही थी। मतलब अब तक तो मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है, जिस तरह मैंने सोचा था वैसा ही जो है वो हो गया। और बस अब डेस्क के ऊपर भी मैं कुछ चीज़ें रख देती हूँ। ये मैप ऑलरेडी था उसके पास, ये मैंने यहाँ पे साइड पे रख दिया और उसकी पिंक कलर की जो क्लॉक है वो रख दी। और साथ ही यहाँ पे बहुत ही क्यूट सी ये वाली लाइट जो मैं आपको पहले भी दिखाई थी। तो यहाँ पे डेस्क हो गई है सेट और यहाँ पे लैपटॉप भी मैंने रख दिया था अक्सा का, और उसमें भी उसने जो है ना वो स्टिकर्स लगाए हुए हॉर्सेस के, तो प्लेन था तो उसको भी डेकोरेट कर दिया है अक्सा ने। और बस अब आ जाते हैं जी विंडो की तरफ। तो विंडो पे भी मैं ये वाला प्लांट रख दूँगी और ये भी टीमू से ही लिया था। अच्छा ये पोट मेरे पास ऑलरेडी था, बस इसके अंदर जो ये लीव्स हैं ये न्यू लगाए हैं। और नाइट स्टैंड पे जो है वो ये एक गिफ्ट मिला था अक्सा को, तो ये भी मतलब एक डेकोरेशन पीस है, तो ये भी बहुत प्यारा है, ये भी उसने खुद ही बनाया था, मतलब एक एक्टिविटी टाइप का था। और इसके अंदर भी जो है वो लाइट्स हैं, फेरी लाइट्स, तो ये भी रात में बहुत प्यारा लगता है। मैं आपको खोल के भी दिखा देती हूँ, ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है। तो ये उसके नाइट स्टैंड पे रख दूँगी और साथ ही एक स्टोन जो उसने खुद ही बनाया था, उसने मतलब बनाया नहीं, उसको पेंट वगैरह किया था, वो भी स्कूल में ही किया था। तो ये भी यहाँ पे जो है वो अच्छा लग रहा है, तो मैंने यहाँ रख दिया। और साथ ही उसकी एक पिक्चर जो कि उसकी क्लास फेलोज़ हैं सारी, मतलब स्कूल की पिक्चर है, तो वो मैंने यहाँ पे रख दी। तो बस नाइट स्टैंड भी हो गया सेट। अब बारी आती है बेड की। अच्छा ये बेड अक्सा का हमने न्यू लिया था और इसका जो हेडबोर्ड है ये थोड़ा सा कुशन टाइप का है और ये हमने आइकिया से लिया था क्योंकि जो पुराना वाला था वो छोटा भी था और थोड़ा सा टूट भी गया था, तो यहाँ पे हमने चेंज करना था। तो जब हमने घर शिफ्ट किया था तो हमने बेड भी लिया था अक्सा का। और इस तरह के जो बेड होते हैं ना उन पे फिटेड शीट्स काफ़ी अच्छी लगती हैं। तो फिटेड शीट्स का ये है कि यहाँ पे ज़्यादातर प्लेन ही मिलती हैं, तो मुझे शीन पे जो है वो प्रिंटेड भी नज़र आई थी, तो फिर मैंने एक वहाँ से मंगवाई थी। मैंने सोचा एक मंगवा के देखती हूँ कि कपड़ा किस तरह का निकलता है। तो मुझे इसका प्रिंट बहुत अच्छा लगा था तो मैंने मंगवा ली थी। तो इसका प्रिंट तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। कपड़े की अगर मैं बात करूँ तो कपड़ा इसका ओके है, मतलब बहुत ज़्यादा हाई क्वालिटी नहीं है, प्राइस के हिसाब से मतलब ठीक है और प्रिंट वगैरह काफ़ी अच्छा है। तो बस इसको मैं जो है वो बेड पे सेट करती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने बेडशीट सेट कर दी थी और इसका प्रिंट काफ़ी अच्छा लग रहा था। इस तरह के प्रिंट आजकल बहुत ज़्यादा चल रहे हैं और समर के हिसाब से इस तरह के फ्लोरल प्रिंट्स काफ़ी अच्छे लगते हैं। तो बस यहाँ पे बेड भी हो गया है सेट। और अब यहाँ पे वार्डरोब के साथ एक छोटा सा ड्रेसर टाइप का कह लें, ड्रेसर तो काफ़ी बड़ा था लेकिन उसका एक पीस जो है वो हमने यहाँ पे साइड पे लगा दिया है क्योंकि इसके अंदर जो है वो अक्सा ने अपनी हेयर एक्सेसरीज़ वगैरह रखी हुई हैं।
तो अब इस, ये भी ऊपर से प्लेन था तो मैंने सोचा कि यहाँ पे एक वॉस और ये ट्यूलिप्स भी मैंने मंगवाए थे तो ये रख देती हूँ। तो बहुत प्यारे लगेंगे। पिंक पिंक चीज़ें बच्चियों के रूम में बहुत प्यारी लगती हैं। तो बस इस वास को भी मैंने यहाँ पे सेट कर लिया और ये प्लास्टिक में है, स्पाइरल वास काफ़ी ज़्यादा वायरल चल रहा है तो काफ़ी रिजनेबल प्राइस में है ये भी, एक यूरो समथिंग का था लेकिन लुक इसकी बहुत अच्छी आती है। और साथ ही यहाँ पे मैं उसकी एक पिक्चर रख दूँगी अक्सा की और कैंडल्स का भी कहा हुआ था तो मैंने एक कैंडल भी रख दी थी। तो बस ये वाला कॉर्नर भी हो गया है हमारा सेट। तो अब मैं आपको रूम की जो है ना वो फाइनल लुक दिखाती हूँ। तो यहाँ पे ये देखें इस तरह से रूम स्टार्ट होता है, सामने वार्डरोब है और साइड में वो छोटा ड्रेसर जो मैंने आपको दिखाया, यहाँ पे मैंने ग्रे कारपेट रखा हुआ है और इस तरफ आ जाता है अक्सा का बेड और साथ ही उसकी आ जाती है डेस्क जो कि मेकओवर के बाद बहुत प्यारी लग रही है। नीचे मैंने उसके कुछ स्टफ़ टॉयज़ रख दिए थे। तो ये देखिए जी, ये है हमारे रूम की फ़ाइनल लुक। आप लोग बताइएगा आपको कैसी लगी। अच्छा, बेड ग्रे है और साथ ही मैंने कर्टन्स भी जो है वो ग्रे कलर के लगाए हुए हैं। और अच्छा, ऊपर मैं आपको एक चीज़ दिखाती हूँ। ये देखें छत पे अक्सा ने खुद जो है वो इस तरह से बनाई हुई थी छोटी छोटी वाइन्स, ये उसने कार्डबोर्ड से खुद ही बनाई थी, फिर तो ये उसने छत पे लगा दी थी और बस बाकी जो मैंने वाइन्स मंगाई थी वो मैंने वॉल पे लगा दी बेड के साथ, जो कि काफ़ी अच्छी लग रही थी।
पेंट किया था।
और ये रहा डेस्क का फाइनल लुक और इस ग्रिड बोर्ड के साथ जो है ना वो इस डेस्क की लुक बिल्कुल ही चेंज हो गई है, मतलब बहुत ही प्लेन सी डेस्क की और अब इस बोर्ड के साथ देखें कितनी प्यारी लग रही है, मतलब छोटी छोटी चीज़ें ऐड की हैं और तो काफ़ी अच्छी लग रही है। और विंडो पे एक और छोटी सी पेंटिंग मैंने रख दी थी जो कि मैंने और अक्सा ने खुद मिलके बनाई थी। अच्छा, इस तरफ जो है ना वो एक शेल्फ़ है अक्सा का और उसके साथ वार्डरोब है, तो यहाँ पे कुछ बुक्स वगैरह रखी हुई हैं, कुछ उसने अपनी चीज़ें बनाई हुई हैं वो रखी हुई हैं। मैं आपको बिल्कुल करीब से करके दिखा रही हूँ। ये वाले कार्ड्स देखें कितने प्यारे हैं, इनमें बहुत अच्छे अच्छे कलर्स भी हैं और बहुत अच्छी अच्छी कोट्स भी लिखी हुई हैं। Never forget how widely capable you are, और मतलब बच्चों के हिसाब से बहुत प्यारी हैं। Tomorrow is a new day. तो मुझे ये आइडिया बहुत अच्छा लगा था इसलिए मैंने मंगवाए थे और बस इनको सेट भी कर दिया, बहुत अच्छे लग रहे थे। तो यही थी आज की वीडियो, I hope आपको अच्छी लगी होगी, आप लोगों ने भी इंजॉय किया होगा और आप लोगों को भी कुछ आइडियाज़ मिल गए होंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे और मेरी फैमिली को दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, बाय, टेक केयर।